Good morning students, class eight और लास्ट क्लास में हमने लेसन नंबर टू में हंड्रेड ईयर स्लीप यानी ये हमारा लेसन नंबर टू चला हुआ था और इसका हमने हर गॉड मदर तक हमने इसको पढ़ लिया था, ठीक है। तो सभी बच्चों ने इसके वर्ड मीनिंग और इसकी हिंदी यहाँ तक कंप्लीट कर ली होगी। उसके बाद आपको नेक्स्ट आज जो हम पढ़ेंगे उसकी हिंदी करनी है नेक्स्ट पैराग्राफ बनाकर, और बीच बीच में जो मीनिंग मैं आपको बताता हूँ, जैसे लास्ट क्लास में मैंने आपको फीस्ट मीन्स दावत, ब्लेस मीन्स आशीर्वाद, टेक पार्ट मीन्स भाग लेना, फेरीज परियाँ, गॉड मदर धर्म माता, तो ये आपको नोट डाउन भी करने हैं और जहाँ आप वर्ड मीनिंग कर रहे हैं उसी के साथ इनको भी करना है, ठीक है। इसके बाद अब आप नेक्स्ट पैराग्राफ, ठीक है, बाई चांस, यहाँ से हम देखेंगे बाई चांस अ विद अचानक, who lived in a dark cave in a nearby hill, अचानक वह परी जो एक पास की पहाड़ी में एक गुफा में रहती थी, अचानक वह परी जो पास ही की एक पहाड़ी में, पहाड़ी की एक गुफा में रहती थी, केम देयर, वहाँ आ गई। She was very angry with the king, वह राजा से बहुत क्रोधित थी, बिकॉज क्योंकि she had not been invited to the feast, उसे दावत में आमंत्रित नहीं किया गया था, क्योंकि उसे दावत में आमंत्रित नहीं किया गया था। तो पास की पहाड़ी पर एक गुफा में रहने वाली जो एक हमारी जो परी थी उसको राजकुमार ने, राजा ने जो था दावत में बुलाया नहीं था, तो वो वहाँ आ गई, ठीक है, और वो बहुत क्रोधित थी। She came forward to the cradle, वह उस पालने की ओर आगे बढ़ी। क्रेडल मीन्स होता है पालना, ठीक है, जिसमें बच्चा खेलता है, पालना, क्रेडल। तो वह बच्चे की ओर आगे बढ़ी, उस पालने की ओर आगे बढ़ी, इन विच जिसमें द लिटिल प्रिंसेस ले, छोटी राजकुमारी लेटी हुई थी। एंड और put a curse on her, उसे एक श्राप दे दिया या अभिशाप दिया। सी सैड, उसने कहा, दैट की वहन जब सी ग्रू अप, वह बड़ी होगी, she would pinch her hand with a spindle, तो वह स्पाइंडल मीन्स होता है जैसे कुल्हाड़ी होती है, इस प्रकार से वार करने वाली एक गुदाली कहते हैं, छोटा चाकू कह दें या कुल्हाड़ी कह दें, ठीक है। तो वह एक गुदाली या एक छुरी से अपने हाथ को काट लेगी। पिंच मीन्स होता है काटना, ठीक है, नोट कर लेंगे, पिंच मीन्स काटना और स्पाइंडल मीन्स गुदाली कह सकते हैं या छुरी कह सकते हैं। एंड और देन तब she would die of the wound, वह घाव से मर जाएगी, तब वह घाव से मर जाएगी। यानी जो अभिशाप था वो ये दिया गया कि जब वो बड़ी होगी तो वो अपने हाथ को एक छुरी से काट लेगी और काटने पर ब्लड बहेगा, तो इससे वो जो है घाव के कारण वो मर जाएगी। Hearing her words the king, उसके शब्दों को सुनकर राजा, the queen Rani, and all those और वो सभी who were present there जो वहाँ उपस्थित थे, were filled with great sorrow, बड़े दुख के साथ भर गए या उन्हें बहुत अधिक दुख हुआ। हियरिंग हर वर्ड्स, उसके शब्दों को सुनकर, the king Raja, the queen Rani, and all those और वो सभी लोग, who were present there जो वहाँ उपस्थित थे, were filled with great sorrow, बड़े ही दुख से भर गए या वो बहुत अधिक दुखी हुए। नाउ अब the queen of the fairies, परियों की रानी, who had already reached, जो वहाँ रीच्ड there, जो वहाँ पहले ही पहुँच गई थी, केम फॉरवर्ड आगे बढ़ी। अब परियों की रानी जो वहाँ पहले ही पहुँच गई थी, केम फॉरवर्ड आगे बढ़ी, and said to the king और राजा से कहा, और राजा से कहा, ओ किंग हे राजा, ठीक है, ओ किंग हे राजा, I can quite prevent the curse of the witch. Witch means होता है जादूगरनी, ठीक है, और प्रिवेंट मीन्स होता है रोकना, कर्ज मीन्स अभिशाप। मैं जादूगरनी के अभिशाप को बिल्कुल रोक नहीं सकती हूँ।
But I can change it, लेकिन मैं इसे बदल सकती हूँ। The princess shall not die of the wound, राजकुमारी घाव से नहीं मरेगी। बट लेकिन she shall fall into a deep sleep for a hundred years, वह सौ वर्षों तक एक गहरी नींद में सोई रहेगी। वह सौ वर्षों तक एक गहरी नींद में सोई रहेगी। After the hundred years have passed, सौ वर्ष व्यतीत होने के बाद या गुजर जाने के बाद, a young prince shall come to her, एक युवा राजकुमार उसके पास आएगा। And wake off her long sleep, और उसकी लंबी नींद से उसे जगा देगा। ठीक है, यानी क्या कहा उसने, I can not quite prevent the curse of the witch, मैं जादूगरनी के अभिशाप को बिल्कुल नहीं रोक सकती हूँ। But I can change it, बल्कि मैं इसे बदल सकती हूँ। The princess shall not die of the wound, राजकुमारी घाव से नहीं मरेगी। But she shall fall into a deep sleep for a hundred years, लेकिन वह हजारों वर्षों तक एक गहरी नींद में सोई रहेगी। After the hundred years have passed, सौ वर्ष बीत जाने के बाद, a young prince shall come to her, एक युवा राजकुमार उसके पास आएगा। And wake off her long sleep, और उसे उसकी गहरी नींद से जगाएगा। ठीक है, यहाँ तक आप इसको नेक्स्ट पैराग्राफ बना करके इसकी आप हिंदी कॉपी में करेंगे। फर्स्ट पैराग्राफ की आपने कर ली होगी। ठीक है, हिंदी और बीच बीच में जो वर्ड मीनिंग दिए जा रहे हैं वो। ठीक है, thank you.